देखिए दोस्तों, इन सभी सवालों को समझने से पहले हमको ये बात जान लेना चाहिए कि लाभ परसेंट हो या हानि परसेंट, हमेशा क्रय मूल्य पर ही कैलकुलेट किया जाता है। जैसे दोस्तों बोला जाए कि 20% लाभ हुआ, यानी कि क्रय मूल्य का 20% जितना भी होगा उतना ही लाभ हुआ हमको। बोलेगा कि 25% हानि हुआ, यानी कि क्रय मूल्य का 25% जितना भी आएगा उतना ही हानि हुआ हमको। लेकिन दोस्तों किसी किसी सवालों में बोल देता है कि विक्रय मूल्य के 20% के बराबर लाभ हुआ या विक्रय मूल्य के 20% के बराबर हानि हुआ, तो उस स्थिति में हमको क्या करना पड़ता है, विक्रय मूल्य का 20% निकालना पड़ता है, जितना आएगा उतना लाभ होता है या उतना हानि होता है। लेकिन जब तक कुछ बोला ना जाए हमको समझना है क्या कि क्रय मूल्य का ही 20% या 25% या कितना भी परसेंट लाभ या हानि हुआ है। जैसे देखिए दोस्तों, पहले सवाल में बोला है कि 16 सही 2/3% का लाभ होता है, यानी कि क्रय मूल्य का 16 सही 2/3% जितना आएगा उतना ही लाभ होता है। लेकिन दूसरे और तीसरे सवाल में बोल दिया है कि विक्रय मूल्य के 16 सही 2/3% के बराबर लाभ हुआ है या विक्रय मूल्य के 25% के बराबर हानि हुआ है। तो विक्रय मूल्य का 25% हम निकालेंगे, जितना आएगा उतना ही हानि हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए हम पहले पहला सवाल बनाते हैं। बोला है कि 16 सही 2/3% का लाभ होता है, तो 16 सही 2/3% को अगर हम भिन्न में बदलें तो क्या होता है, 1/6। ठीक है दोस्तों, यानी कि 6 का 16 सही 2/3% कितना होता है, 1। ठीक है, अब देखिए 16 सही 2/3% का लाभ हुआ है, यानी कि क्रय मूल्य का 16 सही 2/3% जितना भी आएगा उतना ही लाभ हुआ है। तो अगर हम दोस्तों क्रय मूल्य यानी कि सीपी अगर हम 6 यूनिट माने तो 6 यूनिट का 16 सही 2/3% कितना आएगा, 1 यूनिट, तो लाभ कितना हो जाएगा, 1 यूनिट। ठीक है दोस्तों, तो अब इससे हम विक्रय मूल्य निकाल सकते हैं। विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य बराबर क्या होता है, क्रय मूल्य प्लस लाभ, तो 6 यूनिट प्लस 1 यूनिट 7 यूनिट। ठीक है, और विक्रय मूल्य दिया कितना है, 1470। ठीक है दोस्तों, तो 7 यूनिट बराबर 1470, 1 यूनिट बराबर कितना हो जाएगा, 210। ठीक है, तो हमको निकालना क्या है, क्रय मूल्य यानी कि 6 यूनिट का मान, इसलिए 6 यूनिट बराबर 6 गुणे 210 बराबर कितना हो जाएगा, 1260 रुपया आंसर। यही हमारा क्रय मूल्य होगा। अब देखिए दोस्तों दूसरा सवाल। दोस्तों दूसरा सवाल बोल रहा है कि एक दुकानदार किसी वस्तु को विक्रय मूल्य के 16 सही 2/3% लाभ पर बेचता है, दुकानदार का वास्तविक लाभ परसेंट ज्ञात करें। ठीक है दोस्तों, तो 16 सही 2/3% बराबर 1/6। ठीक है, लेकिन तो बोल रहा है कि विक्रय मूल्य के 16 सही 2/3% लाभ पर बेच रहा है, यानी कि विक्रय मूल्य का 16 सही 2/3% जितना आएगा उतना ही इसको लाभ हुआ है। तो अगर हम 6 को दोस्तों विक्रय मूल्य मान लें अगर विक्रय मूल्य कितना हो जाए हमारा 6 यूनिट, तो 1 यूनिट कितना हो जाएगा, लाभ हो जाएगा ना दोस्तों। बोला है कि विक्रय मूल्य के 16.2/3% के बराबर लाभ हुआ है, तो 6 अगर विक्रय मूल्य है तो 1 यूनिट हमारा लाभ हो जाएगा। तो इससे हम क्रय मूल्य निकाल सकते हैं दोस्तों। क्रय मूल्य बराबर क्या होता है, विक्रय मूल्य में से अगर हम लाभ घटा दें तो क्रय मूल्य आ जाएगा कितना, 5 यूनिट आ जाएगा। ठीक है, तो हमको निकालना क्या है, वास्तविक लाभ परसेंट। वास्तविक लाभ परसेंट का सूत्र क्या होता है दोस्तों, लाभ गुणे 100 बटा में क्रय मूल्य। तो लाभ कितना है 1 यूनिट गुणे 100 बटा में क्रय मूल्य कितना है 5 यूनिट। तो यूनिट से यूनिट कटाइए, 5 से 20, यानी कि 20% हमारा वास्तविक लाभ परसेंट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, और विक्रय मूल्य के 16.2/3% के बराबर लाभ हुआ है। ठीक है, अब देखिए तीसरा सवाल दोस्तों। तीसरा सवाल है, एक आदमी किसी वस्तु को विक्रय मूल्य की 25% हानि पर बेचता है तो आदमी का वास्तविक हानि परसेंट ज्ञात कीजिए। 25% बराबर क्या होता है दोस्तों, 1/4। ठीक है, तो हम विक्रय मूल्य क्या मानेंगे यहाँ पर दोस्तों, 4 यूनिट। क्यों? क्योंकि विक्रय मूल्य के 25% के बराबर हानि हुआ है। ठीक है, तो 4 यूनिट के 25% बराबर 1 यूनिट, हानि कितना हो जाएगा 1 यूनिट। तो इससे हम क्रय मूल्य निकाल सकते हैं दोस्तों। क्रय कैसे निकालेंगे, विक्रय मूल्य में अगर हानि जोड़ दिया जाए तो क्रय मूल्य हमारा निकल जाएगा 5 यूनिट। ठीक है दोस्तों, तो अब देखिए वास्तविक हानि परसेंट, हानि परसेंट का सूत्र क्या होता है, हानि गुणे 100 बटा में क्रय मूल्य। तो हानि कितना है 1 यूनिट गुणे 100 बटा में क्रय मूल्य कितना है 5 यूनिट, यानी कि 20%। यानी कि वास्तविक हानि कितना है 20% और विक्रय मूल्य के हिसाब, विक्रय मूल्य पर लगाने पर कितना हानि आ रहा है 25%। ठीक है दोस्तों, इसमें आपको कहीं भी कुछ दिक्कत हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।